आप अपना खुद का भविष्य नहीं बदल सकते, लेकिन आप अपनी आदतों को बदल सकते हैं और निश्चित रूप से आपकी आदतों से आपका भविष्य जरूर बदल सकता है। अगर आप उस इंसान की तलाश कर रहे हैं जो आपकी ज़िंदगी को बदल देगा तो आपको आईना देख लेना चाहिए। आप खुद ही वह इंसान है जो अपनी ज़िंदगी को बदल सकता है। नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत आपके अपने चैनल में। और 29 APRIL 2022 को शनिदेव के कुंभ राशि में प्रवेश के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड आपकी राशि पर आधारित है और सिर्फ शनि के गोचर प्रभाव पर ही निर्धारित है। मैं सिर्फ शनि के चाल में आए जो परिवर्तन से आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसके बारे में बतला रहा हूं। आपने यह कहावत तो सुनी ही होगी कि शनि ही हरता शनि ही भरता, अतः शनि ही सब कुछ छीनने वाला है और शनि ही सब कुछ देने वाला भी है। हमारे समाज में शनिदेव की जो छवि है वह अत्यंत ही कष्टप्रद देवता के रूप में है। लोग यही समझते हैं कि भगवान शनि की दृष्टि पड़ने पर व्यक्ति अत्यंत पीड़ा भुगतता है, उसका जीवन नरक के समान तबाह हो जाता है। भगवान शनि केवल दंड ही देते हैं, उनकी दृष्टि महाविनाशकारी, अति भयंकर और काल के समान है। लेकिन ये पूरा सच नहीं है। वे बहुत कृपालु भी हैं, अति शीघ्र प्रसन्न होने वाले देवता भी हैं। वे किसी का बुरा नहीं करते, वे तो केवल प्राणी को उसके किए हुए कर्मों का दंड देते हैं। जब वे प्रसन्न होते हैं तो प्राणी का जीवन पृथ्वी पर भी स्वर्ग के समान बना देते हैं, उसे सभी सुखों की प्राप्ति आसानी से करा देते हैं। यह हमारी ही गलती है कि हम केवल उनको दुख में ही याद करते हैं, केवल उसी समय याद करते हैं जब हम शनि की साढ़ेसाती या ढैया का दुखद समय गुजार रहे होते हैं। हम यदि शनिदेव को सामान्य दिनों में भी श्रद्धा और भक्तिभाव से याद करें तो निश्चय ही वे हम पर प्रसन्न होकर के हमारा कल्याण करेंगे। शनि सभी लोगों पर भिन्न भिन्न प्रकार से अपना आशीर्वाद बरसाते हैं। समाज के अलग अलग वर्गों पर उनकी अलग अलग कृपा बनी रहती है। आइए देखते हैं कि भगवान शनि आपको क्या प्रदान करने वाले हैं। 29 APRIL 2022 की प्रातः से ही शनि कुंभ राशि में आ जाएंगे, प्रवेश कर जाएंगे। आपकी राशि से धन और संपत्ति अतः पराक्रम दोनों भावों के अधिपति स्वयं शनिदेव है और अब गोचर वसात पराक्रम भाव में थर्ड हाउस में आने से शनि की साढ़ेसाती एक बार तो समाप्त हो जाएगी और आपके जीवन के सुनहरे दिन आरंभ हो जाएगी। हालांकि ये सिर्फ 74 दिन का ही पीरियड है, लेकिन आपको एक आभास तो हो ही जाएगा कि शनि की साढ़ेसाती समाप्त होने से आपके जीवन में क्या सुधार आएगा। तो एक ट्रेलर के रूप में आप ये दिन 29 APRIL 2022 से 12 जुलाई 2022 तक देखने वाले हैं। आप धनु राशि के जातकों के लिए कुंभ राशि का शनि थर्ड हाउस में आकर के तृतीय भाव पराक्रम भाव में प्रवेश करके अपनी तीसरी दृष्टि से शिक्षा और संतान भाव को, सातवीं दृष्टि से भाग्य भाव को और दसवीं दृष्टि से नाश भाव अर्थात जो ट्वेल्थ हाउस है उस पर दृष्टिपात करके प्रभावित करेंगे। शनि का यह गोचर आपके लिए विशेष महत्वपूर्ण और लाभदायक होगा।
अब आप सफलता पर सफलताएं पाते चले जाएंगे। घर में मांगलिक कार्य होंगे और यदि आप अविवाहित हैं तो विवाह बंधन में बंधने वाले हैं और विवाहित है तो संतान की प्राप्ति होगी। यदि आप उस ओर लालायित हैं तो आपका अधिकार क्षेत्र बढ़ेगा। कुछ विशेष महत्वपूर्ण फैसले, अनुबंध, एग्रीमेंट या प्लानिंग आप करेंगे और सफल हो जाएंगे। कोई भी चुनौतीपूर्ण कार्य करने में विशेष सफलता पाएंगे, अर्थात चारों ओर से सफलता और प्रसन्नता प्राप्त होगी। जो जॉब वाले हैं, कर्मचारी है, वो हायर पोस्ट या अधिकार प्राप्त करेंगे। हेल्थ अच्छी रहेगी और अब आपका नेम फेम, आपकी गुडविल और आपके सुखों में, आपकी लग्जरी में वृद्धि होगी। भाई बहनों से जरूर कुछ विरोधाभास बना रहेगा, लेकिन आपकी आयु की रक्षा होगी, अर्थात नेगेटिविटी से, मारक स्थिति से आप सेफ रहेंगे और आपकी पेरेंटल प्रॉपर्टी में वृद्धि होती रहेगी, अर्थात वो मिलने के योग भी बनेंगे। आइए अब बात करें शनि के दृष्टि फल की। शनि को दो विशेष दृष्टियां प्राप्त है, अपने भाव से तीसरे भाव पर और अपने भाव से दसवें भाव पर दृष्टिपात करने की। अपने से सातवें भाव पर तो हर ग्रह देखता ही है, तो इस प्रकार से तीन दृष्टियां मिलेगी, राशि से थर्ड, राशि से सप्तम और राशि से दसम, अर्थात जो शनि की दृष्टियां हैं उसकी अपन बात कर रहे हैं। सबसे पहले बात करें शनि की तीसरी दृष्टि की, जो कि पंचम भाव पर है और पंचम भाव के स्वामी मंगल है। शनि और मंगल आपस में शत्रु है, लेकिन मंगल आपकी राशि कुंडली में त्रिकोण के अधिपति है, अतः ट्रायंगल के अधिपति है, अतः शुभ फल प्राप्त होगा। यह स्थिति आपको संतान तथा विद्या और बुद्धि के क्षेत्र में उन्नति देगी, प्रगति देगी। इस समय काल में हर कार्य में सफलता मिलने के साथ साथ फाइनेंशियली और जॉब की प्राप्ति या व्यवसाय में वृद्धि भी मिलेगी। अपने विरोधियों पर, शत्रुओं पर आसानी से कंट्रोल प्राप्त कर लेंगे। घर में मांगलिक कार्य आपके होंगे और यदि आप अविवाहित हैं तो विवाह बंधन में बंधेंगे और यदि विवाहित हैं तो संतान की प्राप्ति का मार्ग प्रशस्त होगा। शिक्षा के क्षेत्र में स्टूडेंट्स को जो ऑब्स्टिकल्स आ रही थी अब वो समाप्त हो जाएगी और आपको भाग्य का सहारा मिलने लगेगा और भाग्य की सहायता से ही आप अपने अंदर बहुत कॉन्फिडेंस और बहुत ही कंसंट्रेशन पाएंगे। आशा के अनुरूप आपको परीक्षा के परिणाम प्राप्त होने के योग बनेंगे और जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने वाले हैं उनको तो शुभ समाचार मिलने ही वाले हैं या प्राप्त होने वाले हैं। लेकिन इसका अर्थ है कि आपको मेहनत भी करनी पड़ेगी। भाग्य आपका साथ दे रहा है, लेकिन आपको कर्मों का फल ही मिलेगा, क्योंकि शनि कर्म के फल ही देने वाले हैं। आइए अब बात करें शनि की सप्तम दृष्टि, जो कि भाग्य भाव पर है, नाइन्थ हाउस पर है और वहां पर सिंह राशि है। सिंह राशि के स्वामी है सूर्य। शनि और सूर्य पिता पुत्र होते हुए घोर शत्रु हैं, इसलिए अब आपके भाग्य तथा धर्म के सुख में कुछ बाधाओं के साथ में, असंतोष के साथ में उन्नति तो होगी। जो आपके शत्रु हैं, जो आपके विरोधी हैं, जो कॉम्पिटिटर्स हैं, उन पर आप नियंत्रण प्राप्त करेंगे। वाहन या जिन लोगों के पशु हैं और फाइनेंशियली भूमि, भवन, वाहन, इन सब के लिए यह समय उपयुक्त है। यह समय आपकी यूजफुल है, अर्थात काम करने का है।
इस समय आप सफलता पर सफलता पाएंगे, इसलिए जी तोड़ मेहनत करें और इस गोचर का पूरा पूरा फायदा उठाएं, क्योंकि ये गोचर सिर्फ और सिर्फ चौहत्तर दिन का है। आइए अब बात करें शनि की दसम दृष्टि की, जो कि नाश भाव पर है, ट्वेल्थ हाउस पर है, जिसे एक्सपेंसेस का भाव भी कहा जाता है। तो नाश भाव पर शनि की दसम दृष्टि वृश्चिक राशि पर होगी। वृश्चिक राशि के स्वामी मंगल है और शनि और मंगल परस्पर शत्रु होते हैं। ये जो भी मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, ये आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए कि उसका फल आपको क्यों अच्छा या क्यों बुरा मिलेगा। इससे आपका खर्च अधिक होगा, लेकिन फिर भी आउटसाइड सोर्सेज से आप इनकम भी बराबर करते रहेंगे, फायदा भी आपको मिलता रहेगा, आपका अधिकार का क्षेत्र बढ़ेगा, कुछ बहुत महत्वपूर्ण फैसले आप लेंगे और वो सही रहेंगे। जो भी चैलेंज आपको मिलेंगे या जो भी चुनौतीपूर्ण कार्य करने के लिए यात्राएं करेंगे और उसमें भी सफलता पाएंगे। हो सकता है विदेश यात्राएं भी संभव है। तो चारों ओर से सफलता और प्रसन्नता आपको प्राप्त होगी। जमीन जायदाद की बिक्री यदि चाहते हैं तो वो भी संभव होगी। आइए अब बात करें शनि के उपायों की। धनु राशि वाले जातकों को शनि और चंद्रमा दोनों के उपाय और दान आप करने चाहिए। सबसे पहले मैं आपको बतला रहा हूं चंद्रमा के दान। तो आप धनु राशि के व्यक्तियों को, जातकों को दूध, चांदी, सफेद वस्त्र, चावल, जल, मोती, सीप, शंख, अर्थात इन सभी का दान या इसमें से जो भी अवेलेबल हो जाए उन सामग्री का दान करना चाहिए सोमवार को सूर्योदय से एक घंटे के भीतर भीतर, ताकि आपको शनि के और चंद्रमा के अशुभ फलों में कमी आए। और जब चंद्रमा के अशुभता में कमी आएगी, चंद्रमा को स्ट्रेंथ मिलेगी, तब क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आपकी निर्णय क्षमता बढ़ेगी, मन में शांति आएगी और आप अच्छे ढंग से कामकाज कर पाएंगे। आइए अब बात करें शनि के उपायों की। तो आप धनु राशि के जातकों को काले उड़द की दाल, सरसों का तेल, लोहा, काला कपड़ा, काले तिल, चमड़े से बनी वस्तुएं, इन सभी का दान शनिवार को सूर्योदय से एक घंटे के भीतर भीतर दान करना है। इस दान को होरा दान कहा जाता है, ताकि अशुभ फलों में कमी आए। शनि के अशुभ फल या प्रतिकूलता आपको जब नहीं रहेगी तब क्या होगा, आपकी स्ट्रेंथ और ज़्यादा बढ़ेगी, फाइनेंशियल स्ट्रेंथ आपकी राशि कुंडली में सेकंड हाउस और थर्ड हाउस फाइनेंशियल स्ट्रेंथ भी है, संचित संपत्ति भी है, पेरेंटल प्रॉपर्टी भी है और साथ ही साथ पराक्रम भी है। इन सभी में इंप्रूवमेंट आएगा। अब बात करते हैं और उपाय की। ग्यारह नारियल आपको पानी वाले जटा सहित लेते हैं, जिसके ऊपर जटाएं होती है ब्राउन कलर की, और एक एक नारियल दाएं हाथ से पकड़ करके दाएं कान की तरफ से बाईं ओर घुमा करके दोनों हाथ लगा करके जल में प्रवाहित करना है। अतः जल का मतलब यहाँ पर बहता हुआ भी हो सकता है, स्थिर जल भी हो सकता है, कोई तालाब भी हो सकता है, समुद्र भी हो सकता है, झील भी हो सकता है, कुआं भी हो सकता है। ऐसा कर सकते हैं और या फिर पानी की बाल्टी भर के उसमें भी डाल सकते हैं। ऐसा आपको ग्यारह बार करना है। ग्यारह नारियल वाला यह उपाय ग्यारह शनिवार को करना है। यदि धन का अभाव है, फाइनेंशियली इतना ज़्यादा एक्सपेंसेस नहीं कर रहे हैं, तो फिर एक नारियल से ही काम चलाया जा सकता है, लेकिन ये प्रयोग जरूर करना है, ये उपाय जरूर करना है। हर शनिवार को वट वृक्ष या पीपल वृक्ष के नीचे सूर्यास्त से पूर्व आपको कड़वे तेल का दीपक या तिल के तेल का दीपक जला करके शुद्ध दूध और धूप आदि अर्पित करने चाहिए। अर्थात जो पीपल की जड़ है या वटवृक्ष की जड़ है, वहाँ पर आपको दूध चढ़ाना है और वहाँ पर आपको दीपक प्रज्वलित करना है। शनिवार के दिन ही बंदरों और काले कुत्तों को लड्डू खिलाने से भी शनि की कुप्रभाव का शमन हो सकता है। और आपको शनि की साढ़े साती 12 जुलाई से लगा करके वापस 17 जनवरी 2023 तक रहेगी, इसलिए ये उपाय आपको निरंतर करने हैं 17 जनवरी 2023 तक। शनि से उत्पन्न भीषण समस्या के लिए भगवान भोलेनाथ और हनुमान जी की पूजा एक साथ में करनी चाहिए। शनि चालीसा, शिव चालीसा, बजरंग बाण या हनुमान बाहुक या हनुमान चालीसा का जो भी आपको सही लगे, जो आपको इजी लगे, वो पार्ट आप जरूर करें। मछलियों को आटे की गोलियां खिलाएं। शनि पिरामिड या नवग्रह पिरामिड जहां आप सोते हैं वहां बेडरूम में साइड टेबल पर रखें या आसपास रखें, जिससे कोई भी ग्रह जब भी बदलते हैं सबसे पहला असर आपकी बुद्धि पर करते हैं, उसके बाद में आपके शरीर पर होता है। तो जब कोई भी ग्रह नेगेटिव होंगे, प्रतिकूलता आएगी, तो आपकी बॉडी पर और आपकी बुद्धि पर नहीं प्रभाव डाले, इसीलिए पिरामिड का प्रयोग होता है। श्री दशरथ रचित शनि स्तोत्र का पाठ तो सर्वश्रेष्ठ है ही। यदि वो नहीं कर सकते हैं तो नित्य शनि चालीसा और शनि मंत्र का जाप करें। शनि का एकाक्षरी मंत्र है ओम सम शनिश्चराय नमः और शनि का तांत्रिक मंत्र है ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनये नमः। जो माँ गायत्री के उपासक हैं वो शनि का जो गायत्री मंत्र है वो जाप कर सकते हैं। ओम भग भवाय विद्महे मृत्यु पुरुषाय धीमहि तन्नो शनि ही प्रचोदयात्। शनि दोष निवारण कवच या फिर नवग्रह दोष निवारण कवच बना करके भी धारण कर सकते हैं। शनि दोष निवारण में नित्य शिवलिंग पर जल चढ़ाना, महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना भी बहुत शुभ रहता है। तो यथासंभव जितना भी आपसे हो सके इसमें से शनि शांति के जो भी उपाय आप कर सकते हैं वो करने का प्रयास तो जरूर कीजिए। ये राशिफल आपकी जन्म कुंडली में से एक ग्रह चंद्रमा को आधार बना करके मैंने बतलाया है और ये राशिफल जनरल है। एक राशि के करोड़ों लोग हो सकते हैं, उन सभी पर यह राशिफल समान रूप से घटित हो ये तो जरूरी नहीं है। लेकिन आपकी जन्म कुंडली के अनुसार शनि की क्या पोजीशन है, उसमें शनि कौन सी राशि के हैं, शनि कितने डिग्री के हैं, कौन सी दशा चल रही है, शनि किस भाव में है, कौन से ग्रहों के साथ में, कौन से ग्रहों की दृष्टि में, इस सब का इम्पैक्ट इस राशिफल पर पड़ेगा। तो ऐसी स्थिति में आप या तो अपनी जन्म कुंडली के द्वारा इस राशिफल को जान सकते हैं और या फिर वो लोग जिनको समस्याएं ज़्यादा है, जो भविष्य में झांकना चाहते हैं, कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना है, उसमें कोई दुविधा है, उसका सामना करने के लिए, मार्गदर्शन के लिए अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं। जो भी जिज्ञासा हो, जो भी प्रश्न हो, हम उसके लिए आपकी सहायता करेंगे, मार्ग प्रशस्त करेंगे या मार्गदर्शन देंगे, जो हमारा कार्य है। जब भी आपको जिज्ञासा हो कुंडली विश्लेषण की, स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क स्थापित करना है, अपॉइंटमेंट फिक्स करना है। जिस शहर में शेड्यूल रहेगा वहाँ पर आप मिल सकते हैं फेस टू फेस, और या फिर टेलीफोनिक कंसल्टेंसी के माध्यम से भी आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं। जो भी आपके प्रश्न हैं वो पूछ सकते हैं और जो भी उपाय होंगे वो भी आप तक मैं लिखित में या तो ईमेल के थ्रू या व्हाट्सएप के थ्रू पहुंचाऊंगा। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, देवादिदेव महादेव आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।